नमस्ते, आज देखिए देशी श्टाल से खाना बन रहा है, भरता बाटी, अचार, पापड, चट्नी, कैरी की चट्नी, और बहुती अच्छा बनाता खाना, ये देखिए देशी तरीके से बना रही हूं, ये आगी पे सेख रही हूं है, बटे और टमाटर तोनों, आगी पे सेग रही हूँ मैं देशी तरीके से कुझको इस पर आगी पर पिसेग हो ना तो बहुत ही टेश्ट वी लगता बढ़ता पैसे अपन गेश्ट में भी शैख सकते हैं लेकिन गेश्ट पर अथने तेस्ट नहीं लगता चितना आगी पमाइन क़्या लगता है क्या बुश आज मेरा मन करा कि मैं देशी तरीके से बनाओं और आप लोगों को दिखाओं तो इस चक्कर में मैं देशी तरीके से बना रही हूं नहीं तो फिर आप लोगों को नहीं दिखाना होता तो फिर मैं गेस पर ही सेख लेती आप लोगों को दिखाने के चक्कर में सेख रही हूं म मैंने सोचा वीडियो बना लूँगी देशी तरीक हैं ये देखिए अच्चा वट्टा पट्र दोनों च्छछ ख गौए अब इसको निकाल लोंगी और पहनी से अच्छ कर लोंगी च्छिक्कल निकाल के यह देखी कितना अच्छ शिका है भूद ही अच्छ शिख गया अब इसको निकालके और अच्छे साप करूँगी इसको चिककल निकालूँगी इसके और बहुत ही अच्छा भरता बना था बहुत ही टेश्टी लगा इस तरीके से बहुत ही टेश्टी लगता है भरता और इसको अब ले जा रही हूं मैं नीचे किचिन में इसको साप करूंगे पानी से अब ये इसपर छट पे रख के सेक रहे थी ये देखीए ये छिकल निकाल रही हूं एक हास से नहीं निकल रहा था तो मैंने फिर मुबाइल को रख दिया और शिक्कल निकालगी फिर दिखाया मैंने आपको यह देखिए एक हाज से नहीं निकाल रहा था क्यों गरम भी था ला तो फिर मैंने मुबाल रख दिये यह देखिए अब इसमें डाला जीरा और यह प्याई डाला प्याई डालने के बाद अच्छे से सेखूंगी प्याई चिख जाएगी थोड़ा अद्रक लेशन का पेश्ट डालूंगी वुग बजार का मंगवाया है मैंने घर में लेशन नहीं था तो इसलिए मैंने बजार का मंगवाया था क्योंकि बजार वाला भी अच्छा लगता है और घर पे लेशन हो तो घर पे बना लो अपन ल लेकिन आज लेशन नहीं था तो मैंने बजार का मंगवा लिया था तो यह देखिए बजार का यह भी अच्छा रहता है लेकिन हम लोग कम यूज करते बजार का घर में ही बनाते हैं हम लोग तो इससे थोड़ा टेस्ट अच्छा हो जाता है लेसन डालने से ऐसे तो प्याज वाला भी अच्छा लगता है लेकिन लेसन द्रक से और थोड़ा स्वाद बढ़ जाता है और हींग तो जरूर डालना चाहिए इसमें यह हल्दी दिख रही होगी आपको और कुछ भी नहीं दिख पीज़ऄा और गर्मसाला सारी चीज़ी द Championships कृ और इसके बाद बनाऊंगý मैं बाटी और इसमें हाँ थोड़ा पानी डालोंगी मैं क्योंकि पानी से थोड़ा अच्छा लगएगा सुका अच्छा नहीं लगता तो पानी डाल्चे-थोड़ी देर को लाउन इसमें मासाल पानी कम हो जाएगा इसका फिर इसमें धनिया डालूँगे यह देखिए हो गया पानी कम थोड़ा सा अब अच्छे से खोल रहा है तो इसमें फिर उतार के धनिया डाल दूँगे यह बाटी बन गई बाटी ओबन में सेखूंगे मैं आगी पर नीशेखूंगे क्योंकि हाथ दो जलते हैं गर्मी आगे तो गर्मियों में ने सिकते यह देखिये धनिया डाल रही होँ और मैं अड़र डाले है दो वह वाटी उजाद अच्छी लगती है लेकिन आज मैंने गर्मी की कारण मैंने ओवन में बना ली तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना सब्सक्राइब करना वीडियो को जरूर जरूर पसंद लाइए